जनवरी को Ayodhya में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए मध्य प्रदेश से 5 लाख लड्डू भेजे गए हैं। महाकाल मंदिर में तैयार लड्डुओं से भरे रथ को भोपाल से सीएम डॉक्टर mohan yadav ने भगवा ध्वज दिखाकर रवाना कर दिया।
Ayodhya में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह में महाकाल मंदिर के लड्डुओं की मिठास घुलेगी। भोपाल में सीएम डॉक्टर mohan yadav ने 5 लाख लड्डुओं से भरे 5 ट्रकों को Ayodhya रवाना किया, जो शनिवार को Ayodhya पहुंचेंगे और 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के बाद इन लड्डुओं को प्रसाद के तौर पर बांटा जाएगा। इस मौके पर सीएम डॉक्टर mohan yadav ने कहा कि ये हमारा सौभाग्य है कि रामलला अपने garbhagriha में विराजमान होंगे और इसमें सबसे ज्यादा खुशी बाबा महाकाल को होगी। साथ ही सीएम ने प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण ठुकराने पर कांग्रेस पर जमकर हमला बोला।
और एक तरह से ये आज का जो हमारा आयोजन है ये उसका ही एक रूप है कि जब भगवान स्वयं garbhagriha में जा रहा है तो महाकाल कैसे अपने आशीर्वाद के साथ लड्डू नहीं भेज सकते। वो आनंद तो भगवान महाकाल को सबसे ज्यादा होगा। ये उसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता है कि जो भगवान की प्रसन्नता होगी। हम सब जानते हैं कि ये एक बार नहीं, Ujjain और अपने मध्य प्रदेश की धरती से 2000 साल पहले भी यही घटना घटी थी। जाने अनजाने क्यों विवाद में बनाते, परमात्मा ही जाने। मंदिर बनाने वाले मंदिर बना रहे हैं, भगवान के प्रतिष्ठा करने वाले प्रतिष्ठा करा रहे हैं। अब प्रेम से निमंत्रण दो तो निमंत्रण पे भी प्रश्न उठाते और निमंत्रण ठुकराने के भाव लाते हैं। क्या दुर्भाग्य, परमात्मा ऐसा अभागा तो कोई पृथ्वी पे कौन हो सकता है। लेकिन ये अभागे तो है ही है और एक बड़े दल के नेतृत्व करता भी है।
Ayodhya भेजे गए ये वो लड्डू हैं जो बाबा महाकाल को प्रसाद के रूप में चढ़ाए जाते हैं। इनको बनाने में करीब 1 करोड़ का खर्च आया है। एक लड्डू का वजन करीब 50 ग्राम है। वहीं सीएम के बयान पर कांग्रेस ने निशाना साधा है। पूर्व मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने ram mandir को लेकर बीजेपी पर निशाना साधा और बीजेपी पर भ्रम फैलाने का आरोप भी लगाया। ram mandir का किसी भी कांग्रेसी ने विरोध नहीं किया है। शंकराचार्य जब इस घड़ी को शुभ नहीं बता रहे हैं तो बीजेपी को इतनी जल्दी क्यों है?
छोटे बीजेपी कार्यकर्ता के द्वारा नकारात्मकता फैलाई जा रही है। कांग्रेस और विपक्ष में बैठी पार्टियों के लिए एक भी शख्स ऐसा नहीं है जिसने ram mandir के निर्माण का विरोध किया हो, भगवान श्री राम के संदर्भ में विरोध किया हो। सिर्फ शंकराचार्य, जो हमारे देश के चार महान शंकराचार्य, जो सनातन धर्म के रक्षक भी हैं और प्रहरी भी हैं, उन्होंने इस बात का विरोध किया था कि जब तक संपूर्ण निर्माण नहीं हो जाए तब तक प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम नहीं होना चाहिए।
शुद्ध घी बने 5 लाख लड्डू का वजन 2.5 क्विंटल है, जो 1 करोड़ की लागत से बने हैं और लड्डू से भरे ट्रक 20 जनवरी को Ayodhya पहुंच जाएंगे।